दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के साथ में अपनी class 6 geography सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 7 के पार्ट 2 को स्टार्ट करूंगा। और अगर आपने अभी तक पार्ट 1 की वीडियो को नहीं देखा है तो उसको जाकर पहले आप देखिए और फिर आज के पार्ट पे आना। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने फिजिकल मैप को पहले स्टडी करेंगे और फिर अपने चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो एक बार मैं इसको जूम कर लेता हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो ये है आपके इंडिया का फिजिकल मैप। अब यहाँ पे सबसे पहले बताते हैं आपको जो आपका माउंटेन रीजन है वो है ये वाला रीजन। एक तो ये हो गया आपका जो ऑरेंज के अंदर है ये रीजन हो गया, और ये जो रीजन आपका ऐसे ऐसे यहाँ पे दे रखा है ये सभी आपका क्या है, माउंटेन रीजन है। अब इसी के साथ यहाँ पे जो आपका ये वाला येलो कलर का रीजन है ये है आपका प्लेट्यू रीजन। अब जो आपका डेक्कन प्लेट्यू जो कि आपने बार बार सुना था वो डेक्कन प्लेट्यू रहता है आपके इस वाले एरिया के अंदर, ठीक है। अब जो बाकी आपका ग्रीन एरिया बच गया ये सभी क्या है, आपके प्लेन्स हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पे सभी का बारे में पता हुआ कि जो आपके प्लेन्स, माउंटेन और आपके प्लेट्यू क्या चीज़ बेसिकली यहाँ पे रहते हैं। अब ये तो हो गया आपका कोस्टल एरिया जो आपका साथ साथ में समुंदर के, और यहाँ पे हैं आपके वेस्टर्न घाट्स, ये हो गए आपके ईस्टर्न घाट्स, और यहाँ पे आपकी रही विंध्यास रेंज जो कि आपने बार बार यहाँ पे सुनी होगी, और एक अरावली थी वो आपकी ये रही जो कि आपकी अरावली रेंज थी, और यहाँ पे है आपका इंडियन का ग्रेट डेजर्ट, और ये है आपकी इंदस रिवर जिसको आप हिस्ट्री में भी पढ़ा था और अभी भी पढ़ रही हैं। और यहाँ पे यमुना, फिर चंबल, गंगा, महानदी, यहाँ पे सतपुरा रेंज हो गई आपकी, नर्मदा रिवर हो गई, तापी हो गई, साथ में ब्रह्मपुत्रा नदी आपकी यहाँ पे है, और यहाँ पे आपके डेल्टाज बनते हैं, और सुंदरबन डेल्टा भी आपका यहीं पे बेसिकली रहता है। ये हो गया आपका अरबियन सी, ये हो गया बे ऑफ बंगाल, ये हो गया आपका गल्फ ऑफ कंबाट, ये लक्षद्वीप, नीचे आपका मालदीव्स, ये हो गया अंडमान एंड निकोबार, और फिर नीचे आपका श्रीलंका यहाँ पे रहता है बेसिकली। और ये गोदावरी नदी हो गई, कावेरी हो गई, नीलगिरी यहाँ पे हो गया आपका। हम ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आपको बता रखी हैं, इन सभी के लोकेशंस को आपको याद रखना है, और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थी मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी, उनकी लोकेशन आपको दिखा दी। अब इनको बार बार याद करने के लिए आप थोड़ा बैक कीजिए, अगेन से वीडियो को देखिए। तो चलो अब आगे लेके बात करते हैं अपने चैप्टर को। अब आगे बोलता है India is a vast country for administrative purpose, the country is divided into 29 states and 7 union territories. कहता है वैसे तो हमारी इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है, लेकिन हमारे प्रशासन की अगर हम व्यवस्था को लेकर बात करें तो हमने इसको 29 स्टेट्स एंड 7 यूनियन टेरिटरीज के अंदर क्या कर रखा है, डिवाइड कर रखा है। Telangana became the 29th state of India on 2 June 2014। अब कहता है जो हमारी तेलंगाना थी वो हमारी नई स्टेट बनी है जो कि 29th नंबर की हमारी स्टेट है, और वो 2 जून हमारी 2014 को बनी है। It was previously a part of the Andhra Pradesh, और कहते हैं कि इससे पहले है हमारे आंध्र प्रदेश का एक हिस्सा थी। Delhi is the national capital, और जो हमारी दिल्ली है वो एक नेशनल कैपिटल है। The state have been formed mainly on the basis of language. और आपको इस बात को पक्का पता हुआ, जब हमें अपनी हिस्ट्री पढ़ी थी उसके अंदर भी हमने इस बात को स्टडी किया था कि जो हमारी इंडिया है ना, ये बेसिकली जो इसकी स्टेट्स हमारी बनी हुई हैं ये हमारी लैंग्वेज के बेस पे ज़्यादातर बनी हुई हैं। अब आगे बताता है आपको एलुवियल डिपॉजिट आपकी क्या चीज़ होती है। There are very fine soils brought by the river and deposit in the river basin. यहाँ पे कहते हैं कि आपकी जो मिट्टी आपकी नदी के साथ पहाड़ों के ऊपर से बह के आती है और वो नीचे आके प्लेन्स में आपके जमा हो जाती है, तो वो आपकी एलुवियल सॉइल होती है। वो सबसे ज़्यादा आपकी फर्टाइल रहती है, यानी कि उपजाऊ मिट्टी हम उसको बोलते हैं, और सबसे अच्छी फसल वहाँ पर आपकी होती है। अब आपको ट्रिब्यूटरी मैंने पहले बता रखा है, बाकी यहाँ पे अगेन से बता दिया। अ रिवर और stream which is contributed its water to a main river by discharging it into the main river from the either side. अब यहाँ पे कहते हैं कि ट्रिब्यूटरी क्या होती है, ये मानो आपकी मेन रिवर है, यानी कि जो आपकी मेन रिवर है। अब छोटी छोटी नदी इसके अंदर गिरती रहती हैं, आपको इस बात का पता है, तो वो छोटी छोटी नदी क्या है, इसकी ट्रिब्यूटरी यहाँ पे रहती हैं। तो चलो अब हमारे इंडिया के फिजिकल डिवीज़न को लेके यहाँ पे बात कर लेते हैं फटाफट से।
तो दोस्तों अब बात करेंगे हम हमारे फिजिकल डिवीज़न को लेकर। India is marked by a diversity of physical features such as mountain, plateaus, plains, coastals and islands. अब यहाँ पे कहते हैं कि जो आपका इंडिया है यहाँ पे आपको बहुत सारी डाइवर्सिटी देखने में मिल जाएगी आपके फिजिकल फीचर्स के अंदर, जैसे कि आपके पहाड़ हो गए, आपके प्लेट्यूज हो गए, आपके प्लेन्स हो गए, आपकी कोस्ट हो गई और आपके आइसलैंड हो गई, ठीक है। Standing as sentinels in the north are the lofty snow capped Himalayas. अब यहाँ पे कहते हैं कि जो आपका इंडिया है ना, इसके नॉर्थ वाली साइड में, कौन सी साइड में, नॉर्थ साइड में आपके हिमालयाज है, जिनकी बहुत ऊंची ऊंची आपकी चोटी है और जो कि आपकी बर्फ़ से ढकी हुई है। अब यहाँ पे बोलता भी है आपको him plus Alia means the abandon of snow, मतलब कि कोई आपकी बहुत बड़ी चीज़ जिसके ऊपर आपकी पूरी बर्फ़ से ढकी हुई हो, ठीक है। अब आगे बोलता है the Himalayan mountains are divided into three main parallel ranges. जो आपकी हिमालय के माउंटेन है बेसिकली वो तीन रेंजेस के अंदर आपके डिवाइड कर रखे हैं। अब रेंजेस आपको पता होना चाहिए आपकी क्या चीज़ है, मैंने आपको पीछे एक्सप्लेन की थी। अब यहाँ पे बोलता है the northern most is the greatest great Himalayas और हिमाद्री। अब आपके हिमालय यहाँ पे बेसिकली तीन रेंज के अंदर डिवाइड कर रखे, तो आपकी ये हो गई पहली रेंज, आपको समझाने के लिए मैं इसको बना रहा हूँ, ये हो गई दूसरी रेंज और ये आ गई आपकी यहाँ पे तीसरी रेंज, ठीक है। अब जो ये वाले हिमालय हैं आपके जो नॉर्थ साइड में है, इसको हम सबसे जो बिल्कुल नॉर्थ में है उसको हम बोलते हैं हिमाद्री या फिर आपकी ग्रेट हिमालय यानी कि ग्रेट, ठीक है। The world highest peak are located in this range. और जो आपकी माउंट एवरेस्ट है आपकी सबसे ऊंची चोटी, वो भी आप किसके अंदर है, आपकी हिमाद्री के अंदर है और आपकी ग्रेटर हिमालय के अंदर है। अब उसके बाद जो ये आपका बीच वाला हिमालय की रेंज है, ये कौन से हैं, आपके मिडल हिमालयाज हैं और ये आपके हिमाचल के अंदर लाई करते हैं। और इनको बेसिकली हम हिमाचल भी बोलते हैं, हिमाचल के अंदर लाई नहीं करते आपको, या तो हम इनको मिडिल हिमालय बोलते हैं या फिर हम इनको हिमाचल बोलते हैं, ठीक है।
Lie to the south of the Himadri, और ये आपकी हिमाद्री के साउथ साइड के अंदर आपके यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। अब आगे बोलते हैं many popular hill stations are situated here. और जो आपके हिल स्टेशन होते हैं, आपको पता है हम वहाँ पे छुट्टियाँ मनाने के लिए जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं, वो भी आपके बहुत सारे कहाँ पे हैं आपके देखने को मिलते हैं आपके हिमाचल के अंदर या फिर आपके मिडल हिमालय के अंदर, ठीक है। Find out the names of the five hill stations. The Shivalik is the southern most range. अब यहाँ पे कहते हैं कि आप कोई पांच हिल स्टेशंस के नाम ढूंढने की कोशिश करो, और जो आपका सबसे ये नीचे वाली माउंटेन रेंज है ये कौन सी है आपकी शिवालिक पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। और ये आपकी सबसे आपकी थर्ड वाली रहती है, सबसे फर्स्ट वाली है आपकी ग्रेटर हिमालयाज। अब मैं इसको आपको उसको अगेन से बना के बताता हूँ। सबसे पहले वाली जो आपकी रेंज है ये कौन सी है आपकी ग्रेट, उसके बाद आपकी मिडल और हिमाचल, और ये आपकी हिमाद्री भी बोलते हैं, जो सबसे नीचे आपकी रहती है ये है आपकी शिवालिक, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों रेंज आपकी हिमालय की यहाँ पे रहती हैं। अब आगे बोलता है the Ganga and the Brahmaputra from the world largest delta. जो आपकी गंगा रिवर है और जो आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर है आपके वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती हैं। अब डेल्टा मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ क्या चीज़ रहती है। बेसिकली ये आपका समुद्र होता है और जो आपकी नदी आपके समुद्र के अंदर यहाँ पे मिलती है ना इस वाले पॉइंट पे, तो वो कुछ ऐसा ट्रायंगुलर शेप आपकी यहाँ पे बना देती है। और जो ट्रायंगुलर शेप के अंदर ये वाली चीज़ होती है ना, यहाँ पे जो आपकी वो मिट्टी वगैरह लेके आती है ना या फिर पत्थर वगैरह लेके आती है, तो वो डिपॉजिट हो जाते हैं और आपका पानी कुछ ऐसे जाता है और पीछे से ऐसे आता है और ये आपका यहाँ पे पूरा बड़ा समुद्र होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी बेसिकली यहाँ पे बोली जाती है डेल्टा, ओके। अब आगे बोलते हैं दी सुंदरबन डेल्टा। जो आपका सुंदरबन डेल्टा है, the delta is triangular in shape, it is an area of land formed at the mouth of the river. और यहाँ पे यही बात बोलते हैं कि जो आपका ये डेल्टा होता है ये आपका आपके जो नदी होती है उसके माउथ पे, उसके फेस पे यहाँ पे बनता है, ठीक है। अब आगे बोलते हैं where rivers enter the sea the point is called the mouth of the river. और इसको हम बेसिकली नदी का मुंह या फिर नदी का माउथ ही हम इसको बोलते हैं। अब आगे कहता है फिगर 6.1 के अंदर आप इसको बेसिकली देख भी सकती हैं। The northern Indian plains lie in the south of the Himalaya. अब कहते हैं कि जो आपके नॉर्थ के इंडिया के प्लेन है वो आपके हिमालय के बाद में आते हैं और हिमालय के साउथ साइड में आपके लाई करते हैं। These are formed, they are generally level and flat. और वो कैसे हैं आपके बिल्कुल लेवल के अंदर मेंटेन हैं और थोड़े फ्लैट होते हैं, ये तो आपको पता ही है आपके प्लेन्स। आगे बोलता है these are formed by the alluvial deposit laid by the rivers. और कहते हैं कि जो आपकी प्लेन्स हैं ना, ये जो आपकी नदियाँ आपके ऊपर पहाड़ों से बहती हुई आती हैं और जो अपने साथ में मिट्टी लेके आती हैं, उस मिट्टी की हेल्प से बने हुए होते हैं। और जो आपकी ये मिट्टी है ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे उपजाऊ है। The Indus and the Ganga, the Brahmaputra and their tributaries. और इनके अंदर जो आपकी मेन रिवर रहती हैं वो रहती हैं आपकी गंगा, आपकी ब्रह्मपुत्रा और साथ में आपकी उसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज और आपकी इंदस नदी भी इसी के अंदर इंक्लूड है। These river plains provide fertile land for cultivation. और जो आपकी नदी होती है ये हमें बहुत उपजाऊ भूमि देती है हमारी कृषि के लिए, हमारी खेती के लिए। That is reason for the That is reason for the high concentrations of population in these plains. और यही एक कारण है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग और बहुत ज़्यादा जनसंख्या आपको इस एरिया के अंदर देखने को मिलती है। अब आगे बोलता है in the western part of the India lie the great Indian desert. और जो आपकी इंडिया का वेस्ट पार्ट है, यानी कि आपका इंडिया कुछ ऐसा है आपको पता है, और ऊपर से जाने के बाद जम्मू कश्मीर हो गया, इधर ऐसा कुछ है। और जो आपका ये वाला पार्ट है ना, ये क्या है आपका यहाँ पे बहुत बड़ा डेजर्ट है, ग्रेट इंडियन डेजर्ट है, ठीक है। It is the dry hot and sandy stretch of land. और कहते हैं कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी आपको देखने को मिलती है। It has very little vegetation. और यहाँ पे जो आपकी आपको पेड़ पौधे वगैरह जो होते हैं ना आपके बहुत कम देखने को यहाँ पे आपको मिलेंगे। अब यहाँ पे आपको बेसिकली कोई एक्टिविटी करने को बोलता है और कहता है let's do. Many girls are named after river, example Yamuna, Mandakini and Kaveri. कहते हैं कि आपने बहुत सारी लड़कियों को देखा होगा जो उनके नाम होती हैं वो नदियों के नाम पे गिरे होती हैं, जैसे कि Yamuna, Mandakini and Kaveri. Do you know anyone in your locality who is named after a river? क्या आप अपने लोकेलिटी के अंदर किसी ऐसी लड़की को जानते हो जिसका नाम ऐसे ही किसी नदी के नाम पे यहाँ पे पड़ा हो? Ask your parents and other and make a list of such names. अब कहते हैं कि आप अपने पेरेंट्स से भी पूछ सकते हैं और लिस्ट बनाओ ऐसे कुछ नाम्स की। Could you also find other names related to the water, example the Shabnam. और आपको ऐसे बहुत सारे नाम देखने को मिल जाएंगे जो आपने पहले सुने भी नहीं होंगे, और कुछ तो ऐसे होते हैं जैसे कि शबनम। शबनम आपका एक वाटर बॉडी का ही नाम है। To the south of the northern Indian plains lie the peninsular plateau. और अगर हम उसे और भी साउथ में जाके बात करें तो अब बेसिकली आपको यहाँ पे कहना क्या चाहता है कि ये चीज़ ऐसे बोल रहा है आपको कि जैसे आपका ये इंडिया हो गया, ठीक है, अब आपके इस वाले साइड में तो पार्ट करवा कर लिया आपके हिमालय ने, उसके बाद आ गए आपके यहाँ पे नॉर्थ इंडिया के प्लेन्स, इस साइड हो गया आपका डेजर्ट। अगर हम और साउथ के अंदर जाएंगे तो आपका क्या आ जाएगा, पेनिनसुलर प्लेट्यू। अब पेनिनसुला मैंने आपको बताया था कि आपका वो एरिया होता है जो कि आपका तीनों साइड से पानी से कवर हो। It is triangular in shape, the relief is highly uneven. हम यहाँ पे कहते हैं जो आपकी रिलीफ वगैरह रहती हैं वो भी थोड़ी अनइवन शेप की यहाँ पे रहती हैं आपकी, और ये आपका थोड़ा ट्रायंगुलर शेप के अंदर है, ये तो आपको पता ही है। नीचे से आपका इंडिया कुछ ऐसा है। This is a region with numerous hill ranges and valleys. अब यहाँ पे कहते हैं कि इस रीजन के अंदर बहुत सारी आपकी हिल रेंजेस हैं, साथ में वैलीज भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। Aravalli hills, one of the oldest range of the world, border it on the north west side. The Vindhyas and the Satpura are the important ranges. अब यहाँ पे बोलता है आप सभी को कि जो आपकी अरावली की पहाड़ियाँ हैं या फिर अरावली की हिल्स हैं वो भी आपकी इसी के अंदर लाई करती हैं। जो आपकी विंध्यास हैं वो भी यहीं पे आती हैं, जो आपकी सतपुरा है वो भी यहीं पे आती हैं। The river Narmada and Tapi flow through these ranges. और कहते हैं कि जो ये आपकी रेंजेस यहाँ पे बताई गई हैं, यहाँ में इनमें से आपकी जो नर्मदा रिवर है, तापी रिवर है, वो भी यहीं से कुछ फ्लो आपकी करती है और बहती है। These are west flowing rivers that drain into the Arabian Sea. अब कहते हैं कि जो आपकी ये वाली नदी है ना, ये आपकी यहाँ पे अरबियन सी के अंदर गिरती है जाके, ठीक है। दी वेस्टर्न घाट और सहदेश Sahyadris border the plateau in the west and the Eastern Ghat provide the eastern boundary. अब यहाँ पे बोलते हैं कि जो आपका यहाँ पे वेस्टर्न घाट है और आपका ईस्टर्न घाट है, जो वेस्टर्न घाट है वो वेस्टर्न बाउंड्री प्रोवाइड करता है, जो ईस्टर्न घाट है वो आपकी ईस्टर्न बाउंड्री यहाँ पे प्रोवाइड करता है। और वेस्टर्न घाट का आपको दूसरा नाम भी यहाँ पे दे रखा है जो कि यहाँ पे बोलते हैं सह्याद्रिस, ठीक है। और ये दोनों आपका एज अ बॉर्डर यहाँ पे वर्क करते हैं। अब आगे बोलता है while the Western Ghat are almost continuous the Eastern Ghat are broken and uneven. अब यहाँ पे कहते हैं कि जो आपका वेस्टर्न घाट है वो तो थोड़ा ऐसा प्लेन है, लेकिन जो आपका ईस्टर्न घाट की अगर बात करें तो वो कुछ इस टाइप का आपका ब्रोकन यानी कि थोड़ा अनइवन शेप का है, ठीक है। The plateau is rich in the minerals like coal and iron ore. अब यहाँ पे कहते हैं कि जो आपका पेनिनसुलर इंडिया है इसके अंदर आपको बहुत सारे मिनरल्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आपका कोयला हो गया, आपका आयरन ओर हो गया, और भी बहुत सारे आपके मेटल्स के ओर आपको यहाँ पे मिल सकती हैं। To the west of the Western Ghat and the Eastern Ghat is east of the Eastern Ghats lie the coastal plains. अब यहाँ पे आप सभी को कहता है कि जो आपके अगर हम बात करें, अगर जो आपके वेस्टर्न घाट्स हैं उनसे हम थोड़ा वेस्ट जाएं और जो आपके ईस्टर्न घाट्स हैं उनसे थोड़ा ईस्ट जाएं तो आपको कोस्टल प्लेन्स वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो चलो अब बताते हैं कि आपको कोस्टल प्लेन्स क्या होते हैं और बेसिकली क्या चीज़ आपकी ये रहती है। तो चलो फटाफट से आगे बात करते हैं। अब बोलता है the western coastal plains are very narrow, the eastern coastal plains are much broader. जो कि आपके वेस्टर्न साइड में आपके कोस्टल प्लेन्स रहते हैं वो तो आपके थोड़े नैरो साइज़ के यानी कि थोड़े आपके पतले से हैं, और जो आपके ईस्ट वाले साइड हैं वो आपके थोड़े यहाँ पे चौड़े रहते हैं। There are number of east flowing rivers, और आपकी बहुत सारी ऐसी नदियाँ भी हैं जो कि आपकी ईस्ट की साइड में यहाँ पे फ्लो करती हैं। The river Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri drain into the Bay of Bengal. अब ये आपकी वो नदियाँ हैं जो कि आपकी इस वाली साइड यहाँ पे इस वाले समुद्र के अंदर जाके मिल जाती हैं। These rivers have formed fertile delta at their mouth, और कहते हैं कि ये नदियाँ भी आपकी बहुत ज़्यादा फर्टाइल और उपजाऊ डेल्टा आपका बनाती हैं। The Sundarban delta is formed where the Ganga and Brahmaputra flow into the Bay of Bengal. आपका जो सुंदरबन डेल्टा है वो वहाँ पे बनता है जहाँ पे आपकी गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी आपके समुद्र के अंदर यहाँ पे गिरती हैं, ठीक है। और अब आपको बताते हैं यहाँ पे एक बार कोरल आइसलैंड की इमेज दिखाते हैं। तो ये है आपका कोरल आइसलैंड, ठीक है। ये कुछ ऐसे आपके यहाँ पे दिखाई देते हैं। इनके बारे में अब आपको यहाँ पे बताता है डू यू नो के अंदर कुछ फैक्ट बता के। Coral are skeleton of tiny marine animals called the polyps. अब यहाँ पे कहते हैं कि जो आपके कोरल्स होते हैं बेसिकली क्या चीज़ होती है कि जो आपके वो एक पानी में रहने वाले जीव होते हैं, एनिमल्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं पोलिप्स। उनकी क्या होती हैं, हड्डियाँ होती हैं, स्केलेटन्स होती हैं। व्हेन लिविंग पोलिप्स डाई, वो कहता है कि जो आपके जब ये पोलिप्स होते हैं जब मर जाते हैं, देयर स्केलेटन आर लेफ्ट, तो जो उनकी हड्डियाँ होती हैं वहीं पे रह जाती हैं। Other polyps grow on the top of the hard skeleton.
फिर आपके दूसरे पोलिप्स क्या करते हैं, उनकी जो हड्डियाँ होती हैं बची हुई उन्हीं के ऊपर क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। जैसे कि मानो यहाँ पे आपके ये पोलिप्स थे, अब ये क्या हो गए, मर गए। अब इनके बाद जो नेक्स्ट वाले पोलिप्स आएंगे वो इन्हीं के ऊपर क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रो करेंगे। जब ये मर जाएंगे इनके ऊपर दूसरे पोलिप्स यहाँ पे आके ग्रो करेंगे और ऐसे बहुत बड़ा ढेर बन जाता है और ये पानी से भी बाहर आपका पहुँच जाता है, ठीक है। अब आगे बोलता है grow on the top of the hard skeleton with growth grows higher and higher thus formed the coral island. और इसी से क्या बन जाता है, आपका कोरल आइसलैंड बन जाता है। अब आप समझ चुके हैं कि आपका कोरल आइसलैंड बेसिकली क्या चीज़ रहती है और कैसे ये बनता है। इसकी इमेज मैंने आपको पीछे अभी अभी दिखाई थी, ठीक है। तो चलो अब बोलते हैं डेंजर वाटर्स। अब बेसिकली यहाँ पे कुछ नहीं बताते कि भाई आपकी जो टी सुनामी आई थी वो कैसी रही थी आपकी, और जो भी आपके कई बार बाढ़ वगैरह आ जाती हैं वो कैसे डिज़ास्टर आपके रहते हैं। तो इन दोनों बच्चों की बातों को आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं, आपको पढ़ के बहुत अच्छा फील यहाँ पे होगा। तो यार ये आपका होमवर्क, आप खुद भी इसको कर सकते हैं। हम आगे बात करते हैं, हमारे सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बात नहीं है। तो अब हम बात करते हैं तो यहाँ पे बोलता है two groups of islands also form part of India. अब कहता है कि जो आपके दो आइसलैंड हैं वो भी हमारे इंडिया क्या बनाते हैं, एक पार्ट बनाते हैं। वो कौन से कौन से हैं, सबसे पहले तो बोलते हैं आपका Lakshadweep island are located in the Arabian Sea, जो कि आपका अरबियन सी के इस वाली साइड आपका लक्षद्वीप आइसलैंड है वो भी हमारे इंडिया का क्या एक पार्ट समझा जाता है। These are coral island located off the coast of Kerala. अब कहता है कि यहाँ पे आपका कोरल आइसलैंड भी देखने को मिलता है जो कि आपके केरला के बिल्कुल पास में होता है। The Andaman and Nicobar island lie in the south east of the Indian mainland in the Bay of Bengal. अब जो आपका पता है कि आपका अंडमान निकोबार आइसलैंड इस वाले साइड रहता है आपके इंडिया की बे ऑफ बंगाल के अंदर। Do you know which group of island are affected by the T tsunami in 2004? क्या आपको इस बात का भी पता है कि 2004 के अंदर जो आपकी यहाँ पे टी सुनामी आई थी उसके अंदर कौन से वाले आइसलैंड को आपको नुकसान पहुंचा था? Find out through newspaper reports and speak to the people who in different ways people face this challenge. और कहते हैं कि आप न्यूज़पेपर की रिपोर्ट्स को फॉलो कर सकते हो इस बात को जानने के लिए, और अपने पेरेंट्स से भी इस बात को पूछ सकते हो। When T tsunami struck the Indian coast, T tsunami is a huge sea wave generated due to and the earthquake on the sea floor. अब यहाँ पे कहता है जो आपकी टी सुना जो टी सुनामी थी वो कैसे पैदा होती है कि जब मानो आपके समुद्र के सतह के नीचे कोई अर्थक्वेक वहाँ पे आपका यानी कि भूकंप वगैरह आ जाता है तो वहाँ पे आपकी टी सुनामी पैदा हो जाती है और वो आपकी इंडियन की कोस्ट से यहाँ से टकराई थी। तो यार दोस्तों इसके साथ हमारा चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो भी मैं आप सभी के लिए जल्दी ही लेकर आऊँगा। अगर आप उसको मिस बिल्कुल भी नहीं करना चाहते तो फटाफट से जाके हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो के साथ जल्दी, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।